आप इसको इंस्टेंट बना के खा सकते हैं। इसको बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। तो यहाँ पे सबसे पहले थोड़ी सब्जियाँ चाहिए होंगी, दो प्याज, एक टमाटर, साथ में थोड़ा सा मैंने पालक लिया है, चार से पाँच आपने हरी मिर्ची लेनी है, थोड़ा सा हरा धनिया का यूज़ करेंगे और चार यहाँ पे मैंने एग लिए हैं। सबसे पहले एक बाउल लेंगे और ये जो एग है ना, इनको एक बाउल में तोड़ लेना है। तो देखिए आपने एक फोक लेना है और इस तरह से फोक से मारेंगे चारों तरफ घुमा के तो एग आसानी से क्रैक हो जाता है। और इस तरह से एक एक करके आपने सारे अंडों को बाउल के अंदर तोड़ देना है। और यहाँ पे मैं आपको चार अंडों की भुर्जी बना के दिखा रहा हूँ। आप ज़्यादा एग का यूज़ भी कर सकते हैं भुर्जी बनाने के लिए। आधा छोटा चम्मच आपने इसमें नमक ऐड करना है और नमक डालने के बाद आपने फोक की सहायता से देखिए अंडों को अच्छी तरह से फेंट लेना है। तब तक फेंटना है जब तक ये जो योक होता है ना, ये वाइट के साथ अच्छे से मिक्स ना हो जाए। और ये देखिए अच्छे से मैंने एग को बीट कर लिया है। इसके बाद सब्जियों की कटिंग करेंगे। तो सब्जियों को जल्दी काटने का तरीका बताता हूँ। देखिए प्याज में आपने इस तरह से कट लगाने हैं। कट लगाने के बाद प्याज को सीधा पकड़िए और देखिए चाकू से आपने इस तरह से इसको बारीक काट लेना है। लास्ट में थोड़ा सा हिस्सा बच जाता है, वहाँ तक कट नहीं लगते हैं, तो देखिए उसको भी इस तरह से आपने कट लगाने हैं, उसको भी आपने बारीक काट लेना है या फिर आप कट लगाइए, प्याज को वन बाई टू करके चॉप कर सकते हैं। ये देखिए एक बराबर कटिंग हुई ना प्याज की। अब हम पालक को भी चॉप करेंगे। तो पालक को आपने पहले अच्छी तरह से धो लेना है। धोने के बाद आप पालक को बारीक काट लीजिए। पालक से बहुत बढ़िया टेस्ट आता है भुर्जी में, एक बार ट्राई जरूर कीजिएगा। और ये देखिए इस तरह से चॉप करने के बाद आपने इसको बारीक बारीक काट लेना है। तो पालक भी हमारा कट चुका है। हरी मिर्ची है, हरी मिर्ची को बीच में कट लगा दीजिए और चार से पाँच मिर्ची आपने इकट्ठी करके पकड़नी है। और ये देखिए इस तरह से आपने मिर्ची को भी बारीक काट लेना है। और इसके बाद हम टमाटर काटेंगे। टमाटर की जो आइस है वो आपने इस तरह से हटा देनी है और इसके बाद टमाटर को सीडलेस करना है। ये देखिए इस तरह से मैं यहाँ पे बीज का यूज़ नहीं कर रहा हूँ भुर्जी बनाने में, क्योंकि इनमें ना काफ़ी मॉइस्चर होता है और हमारी भुर्जी ना फिर एकदम खिली खिली नहीं बनती है। और जो टमाटरों के बीज है ना, उनसे स्टोन प्रॉब्लम भी होती है। तो ये देखिए टमाटरों को मैंने सीडलेस करके यहाँ पे फाइन चॉप कर लिया है। इस तरह से आपने टमाटरों को काट लेना है। और जो हरा धनिया था उसको भी मैंने अच्छी तरह से धो के काट लिया है, वो आपको मैं दिखा नहीं पाया यहाँ पे। अब यहाँ पे कढ़ाई लेंगे और उसमें एक बड़ा चम्मच ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल जैसे आपका थोड़ा सा हीट हो जाए, आपने इसमें प्याज ऐड कर देना है। डालना चाहे जीरा भी डाल सकते हैं, साबुत जीरा, पर मैं डायरेक्टली यहाँ पे प्याज डाल रहा हूँ। और गैस की फ्लेम आपने हाई करनी है और हाई फ्लेम में प्याज को तब तक पकाना है जब तक प्याज के अंदर जो मॉइस्चर है वो ख़त्म ना हो जाए। ज़्यादा गोल्डन ब्राउन करने की ज़रूरत नहीं होती प्याज को। यहाँ पे प्याज का सिर्फ हमने यहाँ पे कच्चा टेस्ट ख़त्म करना होता है। और ये देखिए प्याज को यहाँ पे मैंने थोड़ी देर पका लिया है। फिर हम इसमें बारीक कटी हरी मिर्ची ऐड करेंगे। हरी मिर्च का यूज़ आपने थोड़ा सा ज़्यादा करना है, तभी आपकी भुर्जी अच्छी करारी बनेगी। और ये देखिए मिर्ची को भी मैंने प्याज के साथ थोड़ी देर पका लिया है। फिर हम इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे, बिल्कुल थोड़ा सा। और इसके साथ में थोड़ा सा देगी मिर्च पाउडर या कश्मीरी मिर्च पाउडर डालेंगे। बस इतना ही डालना है क्योंकि हमें ज़्यादा येलो नहीं करनी है भुर्जी। अगर आप इसमें ज़्यादा येलो कलर लाना चाहते हैं थोड़ा सा हल्दी पाउडर आप इसमें बढ़ा सकते हैं। और ये देखिए अच्छे से मैंने मसालों को मिक्स कर लिया है। फिर आपने इसमें बारीक कटे हुए टमाटर ऐड कर देने हैं और टमाटरों को भी हाई फ्लेम में थोड़ा सा पका लेना है। तभी मैंने यहाँ पे सीड का यूज़ नहीं किया है, क्योंकि अगर हम बीज के साथ डाल देते तो हमारे जो प्याज टमाटर ना उसकी ग्रेवी सी बन जाती है।
और थोड़ा सा टमाटर को पकाने के बाद इसमें पालक ऐड कर देंगे। पालक को पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, एक से डेढ़ मिनट में पालक पक जाता है। तो पालक को भी हाई फ्लेम में एक से डेढ़ मिनट तक आप भून लीजिए प्याज और टमाटर के साथ में। पालक में काफ़ी सारा आयरन और विटामिन पाए जाते हैं, तो पालक का यहाँ पे मैंने यूज़ किया है। साथ में आपने इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर देना है, क्योंकि आधा छोटा चम्मच नमक हमने पहले भी डाल दिया है। तो यहाँ पर हमने इतना नमक डालना है कि हमारे मसाले के अंदर अच्छा नमक आ जाए। और ये देखिए पालक हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। फिर हम इसमें फेंटे हुए एग ऐड कर देंगे। तो अंडों को आपने ना बिखेर के डालना है देखिए, ताकि सारे मसाले के साथ अच्छे से एग जो मिक्स हो जाए। एक से दो क्यूब आप बटर के डाल दीजिए अगर आपके पास बटर है, और अच्छी तरह से देखिए धीरे धीरे मिक्स करना शुरू कर दीजिए। और शुरू में आपने गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है ताकि एग जो है कढ़ाई के नीचे ना चिपके। जैसे ही दानेदार होना शुरू हो जाएंगे ना, इसके बाद आपने गैस की फ्लेम बढ़ा देनी है और तब तक पका लेना है जब तक इसके अंदर जो मॉइस्चर है वो ख़त्म ना हो जाए। और अगर आप गीली गीली EGG BHURJI खाना पसंद करते हैं वो तैयार हो चुकी है देखिए। तो इस तरह से आप EGG BHURJI बनाएंगे, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी तो बनेगी बनेगी, काफ़ी हेल्दी भी बनेगी। अब मैं आपको अंडा भुर्जी बनाने का जल्दी से दूसरा तरीका बता देता हूँ। देखिए आपने एग को तोड़ लेना है। यहाँ पे मैं दो ही अंडों की EGG BHURJI बना रहा हूँ। तो दो एग मैंने देखिए बाउल के अंदर तोड़ दिए हैं। इसके साथ में आपने थोड़ा सा नमक ऐड करना है और साथ में इसमें बारीक कटा प्याज, टमाटर, जो टमाटर हमने काट के रखे हैं, साथ में हरी मिर्ची, धनिया वगैरह जो भी आपने इसमें डालना है सब कुछ इकट्ठा करके ही डाल देना है देखिए। और आपने फोक लेना है, फोक के साथ में आपने प्याज टमाटर को अंडों के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तब तक मिक्स करना है जब तक एग जो है प्याज टमाटर के साथ अच्छे से मिक्स ना हो जाए। तो EGG BHURJI बनाने का ये वाला तरीका जो है बहुत ही आसान है और इस तरीके से भी EGG BHURJI बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। देखिए अंडों को अच्छी तरह मिक्स कर लिया है। फिर हम कढ़ाई के अंदर एक छोटा चम्मच ऑयल ऐड करेंगे और साथ में एक छोटा चम्मच इसमें बटर ऐड करेंगे और बटर को थोड़ा सा आप मेल्ट होने दीजिए। और जो हमने अंडे फेंट के रखे थे देखिए कढ़ाई के अंदर आपने डाल देने हैं। और वैसे ही आपने गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है और मीडियम फ्लेम में मिक्स करना शुरू कर देना है। ज़्यादा तेज़ फ्लेम में नहीं पकाना है, क्योंकि मैंने आपको पहले बताया था तेज़ फ्लेम में पकाएंगे तो एग जो कढ़ाई के नीचे चिपकते हैं। और ये देखिए आपने आराम से इनको मिक्स करना है। जैसे अंडे ना दानेदार होना शुरू हो जाए यहाँ पे, फिर आप थोड़ी सी गैस की फ्लेम बढ़ाएंगे यहाँ पे और एग को प्याज टमाटर के साथ तब तक पकाइए जब तक इनके अंदर जो मॉइस्चर है वो ख़त्म ना हो जाए। तो ये दूसरे तरीके की EGG BHURJI बनके तैयार हो चुकी है। वीडियो।